Techno. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं zojila tunnel के बारे में। zojila tunnel जो कि जम्मू और कश्मीर में बनाई जा रही है, जिसकी कुल लंबाई चौदह दशमलव दो किलोमीटर है, जो कि zojila pass हिमालय के बीच सोनमार्ग और द्रास टाउन जो कि Kargil district union territory Ladakh में आता है। 2018 में शुरू हुए इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में पाँच से सात साल का समय लगेगा। ये जो प्रोजेक्ट है वो नेशनल हाईवे वन पर चल रहा है और इसे पूरा करने का जिम्मा national highway and infrastructure development corporation limited ने उठाया है। इसमें टू लेन्स का काम होना है, जो कि वन इन ईच डायरेक्शन होगा, जिसका मतलब ये है कि हर एक डायरेक्शन में एक लेन होगी, एक आने के लिए और एक जाने के लिए, यानी टोटल दो लेन्स इसमें बनाई जाएंगी। इस प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने के बाद ये टनल एशिया का सबसे लंबा बाई डायरेक्शनल टनल होगा। इस टनल के बाद लद्दाख का ये एरिया जो साल में केवल छः महीने के लिए ही ओपन रहता था, इस प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने के बाद पूरा साल ओपन रहेगा। अभी इस प्रोजेक्ट की जो डेडलाइन है वो 2026 बताई जा रही है। पहले इस प्रोजेक्ट की डेडलाइन 2023 बताई जा रही थी, पर अब इसे तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया है। बताया जा रहा है कि ये टनल कंप्लीट होने के बाद भारत की सबसे लंबी और ऊंचाई में दुनिया की पहली टनल होगी। इस टनल में जो काम हो रहा है उसकी ऊंचाई 3000 मीटर है। कहने का मतलब ये है कि ये टनल समुद्र के तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर बनाई जा रही है, जो कि इसे दुनिया की सबसे ऊंची टनल बनाती है। और ये टनल श्रीनगर और लेह को द्रास और कारगिल के द्वारा आपस में जोड़ती है। 15 अक्टूबर 2020 को zojila tunnel का फिर इनॉग्रेशन किया, जो कि हमारे minister of road transport Nitin Gadkari ji के द्वारा किया गया। The total cost of the project as per government estimate is six thousand eight hundred eight point six three crore. मतलब कि जो इसका टोटल कैपिटल कॉस्ट बताया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, वो छः हज़ार आठ सौ आठ दशमलव छः तीन करोड़ बताया जा रहा है। इस टनल के कंस्ट्रक्ट होने के बाद यात्रियों की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। zojila pass से तीन घंटे का समय जो लगता था, अब वो केवल पंद्रह मिनट में ही तय हो जाएगा। zojila tunnel के बनने से जो पहले रास्ता 40 किलोमीटर का था, वो घटकर 15 किलोमीटर रह जाएगा, जिससे कि यात्रियों को काफ़ी सुविधा होगी। टनल को इस तरीके से बनाया गया है कि जिससे यात्रियों को पूरी सेफ्टी प्रोवाइड की जा सके। ये टनल इंश्योर करती है कि जो भी डिफेंस से रिलेटेड कार्य है, जैसे कि ministry vehicles, transportation of good for soldiers, जो भी सामान हमें या अपने जो जवान है उन तक पहुंचाने के लिए इस टनल का काफ़ी यूज़ होगा। और सर्दियों में बर्फ़बारी की वजह से जो समस्या यहाँ पे उत्पन्न होती थी, उससे भी काफ़ी ज़्यादा निजात मिल जाएगी। इस प्रोजेक्ट से लोकल्स को रोज़गार मिलेगा। इस टनल के बनने से ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क काफ़ी अच्छा होगा, जिससे टूरिज़्म सेक्टर को बढ़ावा मिलेगा। इस प्रोजेक्ट से और इस टनल के कंस्ट्रक्ट होने से जो कुछ आउटपुट्स और फीचर्स निकल के आ रहे हैं, उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें जो पहला फीचर है इस टनल का, वो है यह टनल टू वे लेन है, जो कि by directional single tube tunnel है। दूसरा, टनल को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि इस पर 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर गाड़ियाँ चलाई जा सकती हैं। इसमें इसका जो तीसरा पॉइंट है, इसमें एक अप्रोच रोड को भी जोड़ा गया है, जो कि टनल के हेड पर है। इस रोड को जोड़ने से z-morh tunnel को जोड़ता है, जो कि डिस्ट्रिक्ट कारगिल को जोड़ती है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अप्रोच रोड वो होता है जिसको डिपार्चर रोड भी कहते हैं, जो कि एडिशनल होता है और वो दूसरे आसपास के रोडों को भी जोड़ता है। इसका जो चौथा पॉइंट है वो है अप्रोच रोड, जिसे डिपार्चर रोड भी कहते हैं, इस टनल के हेड पर है। जो अप्रोच रोड बनाया गया है उसमें अवालेंच प्रोटेक्शन स्ट्रक्चर टेक्निक का यूज़ किया गया है, जैसे कि catch dams, snow galleries, deflectors dams और बहुत कुछ।
सेफ्टी फीचर्स के लिए टनल में sidewalks, emergency phone niches, hydrants, fire alarms, lighting system और ए वीडियो सर्विलांस सिस्टम भी इसमें लगाए गए हैं। इस टनल में ट्रैफिक कंट्रोल सिस्टम और सेंट्रल कंट्रोल रूम की भी सुविधा दी गई है, जिससे कि कोई भी आपातकालीन स्थिति में इसका प्रयोग किया जा सके। तो दोस्तों, ये इंडिया का बहुत ही अच्छा एक प्रोजेक्ट है जो कि अभी हमारा जम्मू एंड कश्मीर में लद्दाख के पास चल रहा है। इससे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा कि इंडिया का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ कर रहा है और काफ़ी तेज़ी से आगे जा रहा है। इसी प्रकार की और जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.